भारत में वामपंथी उग्रवाद की कहानी अतीत से वर्तमान तक। कैसे मोदी शाह की रणनीति ने वामपंथी उग्रवाद पर लगाई लगाम। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर, जहां हम आपके लिए लाते हैं ताज़ा खबरें और महत्वपूर्ण जानकारियाँ। आज हम बात करेंगे भारत में नक्सलवाद के बारे में, जानेंगे इसका इतिहास, वर्तमान स्थिति और इससे निपटने के लिए उठाए गए कदम। वामपंथी उग्रवाद का इतिहास। भारत में नक्सलवाद की शुरुआत उन्नीस सौ सड़सठ में पश्चिम बंगाल के नक्सलवाड़ी गांव से हुई थी। चारू मजूमदार और कानू सान्याल के नेतृत्व में यह आंदोलन गरीब किसानों के हितों की रक्षा के लिए शुरू हुआ था, परंतु जल्द ही इसने हिंसक रूप ले लिया और इसका विस्तार बिहार, उड़ीसा, झारखंड और छत्तीसगढ़ जैसे राज्यों में हो गया। वामपंथी उग्रवाद ने कई दशकों तक भारत के अनेक हिस्सों को प्रभावित किया है। इस उग्रवाद की वजह से 16,000 से अधिक सुरक्षा बल और आम नागरिक अपनी जान गंवा चुके हैं। यही नहीं, नक्सली प्रभावित क्षेत्रों का विकास ठप सा हो गया था और ये इलाके गरीबी, अशिक्षा और विकास की कमी से जूझ रहे थे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में भारत सरकार ने नक्सलवाद से निपटने के लिए एक व्यापक रणनीति अपनाई। इसमें सुरक्षा, विकास और प्रशासनिक सुधार शामिल थे। गृह मंत्री अमित शाह ने तीन स्तरीय नीति तैयार की, जिसमें विकास, सुरक्षा बलों की क्षमता बढ़ाना और केंद्र और राज्य सरकारों के बीच समन्वय पर जोर दिया गया। विकास, राष्ट्रीय नीति और कार्य योजना के तहत शिक्षा, स्वास्थ्य, सड़क, पुल और आर्थिक विकास को प्राथमिकता दी गई। मोबाइल कनेक्टिविटी बढ़ाने के लिए तेरह हजार आठ सौ तेईस टावरों की स्वीकृति दी गई और ग्रामीण क्षेत्रों में निर्माण के लिए बारह हजार इक्कीस करोड़ रुपए की योजना मंजूर की गई। सुरक्षा, सुरक्षा बलों की क्षमता बढ़ाने के लिए एक सौ पंचानवे नए कैंप स्थापित किए गए और 250 फोर्टिफाइड पुलिस स्टेशन बनाए गए। नई तकनीकों का उपयोग कर उग्रवादियों की गतिविधियों पर नज़र रखी जा रही है। समन्वय, केंद्र और राज्य सरकारों के बीच बेहतर तालमेल से वामपंथी उग्रवाद प्रभावित क्षेत्रों में विकास को नई दिशा और अधिक गति दी गई है। सरकार की नीतियों और प्रयासों के सकारात्मक परिणाम देखने को मिले हैं। 2013 में जहां छिहत्तर जिले नक्सलवाद से प्रभावित थे, वहीं 2023 में यह संख्या घटकर 45 हो गई। नक्सली घटनाओं में चौंसठ प्रतिशत की कमी आई है और इन घटनाओं में होने वाली मौतों में पचहत्तर प्रतिशत की कमी दर्ज की गई है। 2014 के बाद 5000 से ज़्यादा नक्सलियों ने आत्मसमर्पण किया है।
दोस्तों, वामपंथी उग्रवाद के खिलाफ लड़ाई अभी खत्म नहीं हुई है, लेकिन सरकार के प्रयासों से इसमें काफ़ी कमी आई है। हमें उम्मीद है कि भविष्य में भारत पूरी तरह से नक्सलवाद से मुक्त हो जाएगा। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर बताएँ। अगले वीडियो में फिर मिलेंगे। धन्यवाद।